नमस्ते सबको, संदीप ये रहा, संदीप एक ऐसा व्यक्ति है जो हमेशा मुस्कान के साथ आपका स्वागत करता है, उसकी उर्जा और उत्साह संक्रामक है और वह हमेशा नए रोमांच के लिए तैयार रहता है, एक एडवेंचर के लिए तैयार हो जाओ, हमें कैसे सफर पर सन और रहस्य हैं, यह जगह अपने आप में एक कहानी है, जहां हर कोने में एक नया रहस्य छुपा हुआ हैं, यहां की सन आपके चेहरे पर मुस्कान लाएगी और रहस्य आपके मन को उठ्सुकता से भर देंगे। एक ऐसी जगह जहां कहानियां और मुस्कान हैं, यहां के लोग इतने मिलंसार हैं कि आपको लगेगा जैसे आप अपने पुराने दोस्तों के बीच हैं। हर मुस्कान एक नई कहानी कहती है और हर कहानी एक नई मुस्कान लाती है। अपने बैक पैक करो, हम बर्मूडा जा रहे हैं। यह जगह अपने खूबसूरत बीचों और मिस्टरी मैस थलों के लिए प्रसिद्ध है। यहां की यात्रा आपके जीवन की सबसे यादगार ट्रिपों में से एक होगी। क्या आप उत्साहित हैं? मुझे पता है मैं हूँ। यह यात्रा न केवल आपके लिए एक नया एक्स्पीरियंस होगी, बलकि यह आपके जीवन में एक नया अध्याय भी जोड़ेगी। पानी कहता है। सोचो सुंदर बीचेज, नीला पानी और एक ऐसा बातावरण जो आपको शान्ती और सुकून दे। यहां का नीला पानी इतना साफ है कि आप उसमें अपनी परचाई देख सकते हैं। यह जगह आपके दिल को सुकून और आपकी आत्मा को ताजगी देगी। और रहस्य जो आपके सर को घुमा देंगे, यहां के मिस्टरी में स्थल और द्रिश्य आपको हैरान कर देंगे। हर कोने में एक नया रहस्य छुपा हुआ है जो आपको उत्सुकता से भर देगा। मज़ेदार तथ्यों, स्वादिष्ट भोजन और शायद एक या दो पाइरेट कहानी के लिए तयार हो जाईए। बर्मूडा की हर चीज में एक खासियत है चाहे वह यहां के मज़ेदार तथ्य हों या यहां का स्वादिष्ट फूड और हाँ यहां की पाइरेट कहानियां तो बस अद्भुत है और शायद एक या दो पाइरेट कहानी के लिए तयार हो जाईए। यहां का स्थानिय भोजन इतना स्वादिष्ट है कि आप इसे कभी नहीं भूल पाएंगे। हर यात्रा आपके जीवन की सबसे यादगार ट्रिकों में से एक होगी। आईए बर्मूडा को एक साथ एक्स्प्लोर करें। दोस्तों के साथ इस यात्रा का मज़ा और भी बढ़ जाएगा। हर कदम पर एक नया एक्सपिरियंस, हर मोड पर एक नई कहानी। तो चलिए इस अद्भुत सफर पर निकलते हैं और बर्मूडा की खूबसूरती और मिस्ट्रियों को एक साथ एक्स्प्लोर करते हैं। जरा सोचिए, आपके चेहरे पर सूरज की गर्माहट है, आप एक विशाल क्रूज शिप पर खड़े हैं और आपके सामने बर्मूडा का खूबसूर का एहसास कराती है। आप अपनी आखें बंद करते हैं और इस पल को पूरी तरह से जीने की कोशिश करते हैं। दूर से सीगल्स की आवाज आ रही है। ये पक्षी समुद्र के उपर उरते हुए एक अध्वितिय संगीत रचते हैं जो आपके दिल को सुकून देता है। य यह सब कुछ एक जादूई एक्सपिरियंस की तरह लगता है। आप एक बोट पर हैं, एक आइलेंड पैरडाइस की ओर जा रहे हैं। यह यात्रा आपको एक नई दुनिया में ले जा रही है। जहां हर चीज इतनी सुन्दर और शांती पूर्ण है कि आप इसे कभी नहीं भूल पाएंगे। बर्मूडा पहुँचने पर ऐसा ही लगता है। यह जगह इतनी अद्धुत है कि आप इसे अपनी आँखों से देख कर ही विश्वास कर सकते हैं। यहां का हर कोना एक नई कहानी कहता है। ध्वीपों का यह छोटा सा समूह Atlantic Ocean में स्थित है। एक सपनों की दुनिया की तरह है जहां हर पल एक नया experience होता है। और मेरा विश्वास करो बर्मूडा शुद्ध magic है। यहां की प्राकृतिक सुंदर्ता इतनी अद्वितिये हैं कि आप इसे कभी नहीं भूल पाएंगे। यहां का हर द्रिश्य एक नई तस्वीर की तरह है जैसे ही आप पहुचते हैं आपको ऐसा लगता है जैसे आप किसी पोस्ट कार्ड में कदम रख चुके हैं। यहां की रेत इतनी सफेद और मुलायम है कि आप इसे छूने से खुद को रोक नहीं सकते। हवा ताजी और साफ महगती है। यह हवा आपके फेफ़नों को ताज मुजगी से भर देती है और आपको एक नई उर्जा का एहसास कराती है। यहां का हर पल एक नई ताजगी का एक्सपिरियंस कराता है। रंग इतने जीवन्त हैं कि वे लगभक चमकते हैं। यहां के पेड़ पौधे, फूल और समुद्र का नीला पानी, सब कुछ इतना अब बात करते हैं बर्मूडा ट्राइंगल के बारे में। यह समुद्र में एक रहस्यमाई जगा है। कुछ लोग कहते हैं कि यहां जहाज और प्लेन गायब हो गए हैं। डरावना है ना? लेकिन चिंता ना करें। हम बर्मूडा के fun parts explore करेंगे। जहां ट्राइंगल की कह कहानी दिल्चस्प है वहीं यह आइलन्ड खुद सुंदर्ता और आश्चर्य से भरा है। तो आए रहस्यों को कहानियों की किताबों पर छोड़ दें और उन अविश्वस्मिये नजारों पर धान केंद्रित करें जो हमारा इंतजार कर रहे हैं। पिंक सैंस का इंतजार है यह नजारा किसी सपने जैसा है जहां रेत का हर कंड गुलाबी रंग में रंगा हुआ है। बर्मूडा के बारे में सबसे पहली चीज जो आप देखेंगे वह है रेत। यह गुलाबी है। यह न केवल देखने में सुंदर है बलकि यह एक अधवितिये एक्सपीरियंस भी प्रदान करता है। क्या आप इस पर विश्वास कर सकते हैं? पिंक सैंड बीचेज यह द्रिश्य किसी जादूई दुनिया से कम नहीं है जहां हर तरफ गुलाबी रेत फैली हुई है। यह कॉटन कैंडी पर चलने जैसा है। यह रेत इतनी मुलायम और आराम दायक है कि आ आप इसे महसूस किये बिना नहीं रह सकते। यह अनोखा रंग फोरम में निफरा नामक छोटे जीवों से आता है। यह छोटे जीव अपने गोले छोड़ते हैं जो रेत को गुलाबी रंग देते हैं। उनके गोले किनारे पर धुल जाते हैं और यह अद्भुत गुलाब कर रहे हैं, संसेक रहे हैं और कोमल लहरों की आवाज़त सुन रहे हैं। यह सचमुच एक स्वर्ग जैसा एक्सपीरियंस है। यहां का हर पल आपको एक नई ताजवी और सुकून का एहसास कराता है। यह जगह न केवल अपनी सुनदर्ता के लिए प्रसुद्ध है बलकि यहां का वातावरण भी बेहत शांत और सुकून दायक है। तो तैयार हो जाए इस अध्वत एक्सपीरियंस के लिए और खो जाए इस गुलाबी रेत के स्वर्ग में। पांचवा भाग एतिहासिक हैमिल्टन में घूमते हुए। हालां कि बर्मूडा सिर्फ बीचेस के ब रशंसा कर सकते हैं और शायद एक होर्स ड्रॉन कैरिज भी देख सकते हैं। स्थानिय दुकानों और बाजारों में रुकना न भूलें। आपको घर ले जाने के लिए अनोखे स्मृति चिन्ह, हस्त निर्मित शिल्प और स्वादिष्ट व्यंजन मिलेंगे। छठा भाग Crystal Caves में गोता लगाना। एक Underground Adventure के लिए तयार हो जाए। बर्मूडा शांदार Crystal Caves का घर है। ये गुफाएं चमचमाते स्टालेक्टाइट्स और स्टालेगमाइट्स से भरी हैं। कल्पना कीजिए कि आप इन गुफाओं से गुजर रहे हैं। जो हजारों सालों की प्राक Coral Reefs की रंगीन दुनिया। बर्मूडा जीवन से भरपूर Coral Reefs से घिरा हुआ है। अपने स्नौकलिंग गियर पहने और जीवन्त रंगों और आकर्शक जीवों की दुनिया में गोता लगाएं। आप रंगीन मचलियों के जुन्ड, Graceful Sea Turtles और शायद एक या दो चंचल दॉल्फिन से भी मिलेंगे। ये एक विशाल अक्वेरियम में तैरने जैसा है। बर्मूडा का अंडर वाटर जगत उसके जमीन आधारित आकर्शनों की तरह ही मनोरम है। चकित होने के लिए तैयार रहें। आठवा भाग, फोर्ट स्कॉर, अतीद की एक जलक। फोर्ट को जंगली होने दें। ये एक ही समय में इतिहास का पाठ और एक सुन्दर एडवेंचर है। आप किसी एतिहासिक घटना के पुन्ड अधिनियमन को भी पकड़ सकते हैं। ये बर्मूडा के सम्रिध्ध अतीद के बारे में जानने का एक मज़ेदार और एजुकेशनल तरी प्रण है। मचली का चावडर, हॉपिन जॉन, काली आँखों वाले मटर और चावल से बना एक नमकीन व्यंजन और निश्चित रूप से प्रसिध रमकेक जैसे स्थानिय पसंदीदा व्यंजनों को देखना न भूले। हर निवाला स्वाद का एक विस्पोट है जो आपक चीजों में से एक इसके लोग हैं। वे अपनी गर्म जोशी, आतित्थित और संक्रामक मुस्कान के लिए जाने जाते हैं। चाहे आप दिशा निर्देश पूछ रहे हों या सिर्फ बातचीत शुरू कर रहे हों। आपका स्वागत दयालुता और आपको स्वागत महसूस कराने की वास्तविक इच्छा के साथ किया जाएगा। तो शर्माओ मत। स्थानिय लोगों से बातचीत करें, उनकी संस्कृति के बारे में जाने और बेर्मूडा की सच्ची भावना का अनुभव करें। ग्या रहवां भाग। आए बेर्मूडा की खोज करें। तो ये र कर रहेंगी। अपने बैक पैक करें, अपना संस्क्रीन लें और पैरडाइस में एक अविस्मरणिय एडवेंचर के लिए तयार हो जाएए। बर्मूडा इंतजार कर रहा है।